नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। मकर संक्रांति की बहुत सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, इस दिन भगवान सूर्य नारायण को जल चढ़ाना, अर्घ देना बहुत शुभ माना जाता है। और मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्य देव की पूजा हम कैसे करेंगे, चलिए देख लेते हैं। पूजा सामग्री में हमें बिल्कुल ज़्यादा सामान नहीं लेनी है। देखिए, थोड़ा सा हमने अक्षत लिया है, एक दिया लिया है, थोड़ी सी गुड़ लिया है, तिलकुट या तिल का बना हुआ लड्डू, तिल का कोई सामान या कच्चा तिल भी ले सकते हैं। साथ में एक आपको लाल फूल लेना है, थोड़ा सा मिल जाएगा तो रोली, चंदन, हल्दी वगैरह ले लीजिए। और एक तांबे का लोटा लेना है जिसमें शुद्ध जल भर के आपको लेनी है। सूर्य नारायण की पूजा में सबसे ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो है भगवान को अर्घ देना। अर्घ देने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरा भी ले लिया क्योंकि जल कभी भी नीचे नहीं गिरना चाहिए। इसके बाद देखिए, जहाँ से भी आपके यहाँ पे सूर्य नारायण दिखते हैं, कोई जैसे आंगन से दिखती है या छत से दिखता है या तो फिर आपके घर के किसी खिड़की से या बालकनी से दिखते हैं, वहाँ पे आप पूजन करेंगे सूर्य नारायण को देखते हुए। पूजन का टाइम क्या रहेगा, तो जब भी सूर्यदेव सूर्योदय का जो टाइम होता है, जब भी सूर्योदेव दिखने लगते हैं आसमान में आपके सामने, तभी आप पूजन कर लेना। तो देखिए, यहाँ पे मैंने एक स्वास्तिक बना लिया है और सूर्य नारायण बिल्कुल सामने यहाँ पे हमारा दिख रहे हैं और इसके ऊपर कुछ लाल फूल मैं रख दूँगी, ठीक है। और इसके ऊपर मैं एक बड़ा सा कटोरा रख देंगे, कोई भी कटोरा आप रख सकते हैं, जो खाने पीने में यूज़ ना हो ऐसा कटोरा रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और इसके बाद इसी कटोरे में मुझे अर्घ देनी है, जल को नीचे नहीं गिराना है। आपके पास कोई पौधे का पौधा का गमला वगैरह है तो आप वहाँ पे भी अर्घ दे सकते हैं। अब इसमें जल में क्या-क्या डालना है, तो थोड़ा सा मीठे के लिए मैंने थोड़ी सी गुड़ डाला है, बहुत थोड़ा सा डालना है क्योंकि इस जल को संग्रह करके हमें पौधे में डालना है तो मीठा ज़्यादा नहीं डालनी है। थोड़ा सा हमें अक्षत डालना है, थोड़ी सी आप हल्दी डाल लीजिए, कुमकुम डाल लीजिए और मीठे के रूप में थोड़ा सा तिलकुट वगैरह डाल सकते हैं। तिल चढ़ाना बहुत अच्छा माना जाता है और मकर संक्रांति के दिन विशेष माना जाता है। इसके बाद लाल फूल अगर आपके पास है तो लाल फूल डाल दीजिए और रोली कुमकुम जरूर डालें, साथ में हल्दी, ठीक है। तो इसी तरह से हम जल को जो है तैयार कर लेंगे। काफ़ी सारे दोषों से निवारण हो जाता है और नवग्रह शांत के लिए बहुत अच्छा उपाय है। आप चाहे तो इस नियम को ले सकते हैं। मकर संक्रांति के दिन से एक साल के लिए डेली सूर्य नारायण को ओम सूर्याय नमः जो भी मंत्र आता है, बहुत सारे मंत्र होते हैं, छोटे-छोटे मंत्र रहते हैं, आप चाहे तो एक बार इंटरनेट से सर्च करके देख सकते हैं। तो इसी तरह से मंत्र बोलते हुए भगवान सूर्य नारायण को जल चढ़ा दिया, जल हमने इसमें संग्रह कर लिया, जल को हमें नीचे नहीं गिराना है। तो यहीं पे हमने सूर्य नारायण के लिए भोग प्रसाद भी चढ़ा दिया था जल में ही। और इसके बाद जो दिया हमने प्रज्वलित किया है, इससे हम आरती कर लेंगे। सूर्यदेव को दिया दिखाने का सही देखा जाए तो कोई महत्व नहीं है, दिया का क्या महत्व है उनके सामने, लेकिन भगवान को हम दिया हमेशा दिखाते हैं। तो दिया से हम आरती कर लेंगे और दिया को थोड़ी सी पूजन कर लेंगे, हल्दी कुमकुम और एक फूल चढ़ा देंगे भगवान सूर्यदेव के नाम से कि हे भगवान, हमारी ज़िंदगी भी आपकी तरह उज्जवल रहे, आपके आशीर्वाद हमेशा ही हमें प्राप्त होते रहे, घर में, बाहर, समाज में हर जगह सुख शांति समृद्धि मिले, नाम हो, सभी जगह अपने नाम का जस हो। आ, इसी तरह से भगवान से जो है ना हमें प्रार्थना करना चाहिए। सूर्य नारायण एक साक्षात भगवान है जो रोज़ हमें दिखते हैं, रोज़ ही हमारे सामने वो उदय होते हैं और अस्त जाते हैं। तो इतना बड़ा भगवान जो साक्षात भगवान होते हैं ना, उनकी पूजन हमें डेली करनी चाहिए। तो इसी तरह से हमें भगवान सूर्यदेव की मकर संक्रांति के दिन पूजन करनी है। आप चाहे तो पूरे साल भर का नियम लेके साल भर इस पूजन को कर सकते हैं। जो जल बचा है ये आप किसी पौधे में डाल दीजिए, थोड़ा सा जल है तो एक ही पौधे में डालिए और अगर ज़्यादा जल है तो आप अलग-अलग पौधे में थोड़ा-थोड़ा करके जल डाल दीजिए। इस जल को कभी भी नाला में नहीं बहना चाहिए, किसी भी गंदगी जगह पे नीचे नहीं फेंकनी चाहिए। तो आशा करती हूँ आज के वीडियो में आप लोगों को सभी चीज़ें बता पाई हूँ। और अगर वीडियो पसंद आई है तो please like share and comment. हाँ, लेडीज़ जब इस पूजा को करेंगे और अगर आपको पीरियड्स चल रहा है तो उस समय आप पूजा ना करें, उसके बाद आप पूजा कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।